अगर आपको ऐसी नोकरी चाहिए जो आपको समाज में सम्मान दिलवाए और साथ में अच्छा वेतन भी मिले तो इसके लिए आपको कॉलेज प्रोफेसर बनना होगा अब आपके मन में सवाल आएगे जैसे प्रोफेसर कैसे बने और प्रोफेसर बनने के लिए आयू सीमा कितनी होनी चाहिए और प्रोफेसर के लिए कौन सी पढ़ाई करे और प्रोफेसर को कितनी सेलरी मिलती है इन सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल College professor का पद किसी को सीधे प्राप्ट नहीं होता, प्रोफेसर को पहले assistant professor का पद दिया जाता है, इस assistant के पद पर कुछ वर्शों तक कार्य करने के बाद, फिर promotion के द्वारा प्रोफेसर का पद मिलता है. आप जानेंगे, प्रोफेसर के लिए कौन सी पढ़ाय करें, 12 वीक अक्षा पास करने के बाद आपको ग्रेजुएशन में कम से कम 50 प्रतिशत अंक से पास होना होगा और तीसरे साल के अंत तक आप ये डिसाइड कर ले की आपको कौन सा सब्जेक्ट सबसे अच्छा लगता है ताकि आप वही सब्जेक्ट को आगे कंटीन्यू कर सके ग्र वागू कर दी है जैसे PhD पास करने के बाद आपको UGC Net Exam नहीं देनी पड़ेगी यूनिवरसिटीज में असिस्टेंट प्रोफेसर बनना चाहते हो तो PhD करना जरूरी है असिस्टेंट प्रोफेसर और प्रोफेसर के पद उन्हीं लोगों को दिये जाएंगे जिन्होंने PhD की हो अब जानेंगे प्रोफेसर बनने के लिए आयू सीमा कितनी होनी चाहिए जैसे प्रोफेसर बनने के लिए आयू सीमा का कोई भी प्रावधान नहीं है लेकिन PhD और Net Exam में आयू सीमा 21 से लेकर 28 बर्श तक होती है और इसमें आरक्षित वर्ग के केंडिडेट्स को आयू सी के बाद 185,000 के आसपास तक सैलरी पहुँच जाती है इसी तरह की जानकारी से भरी वीडियो को देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले